बिस्मिलाहेर एमान रहीम, असलाम आलेकूम, विलकम बेक टो माई चैनल, आज हम बेल बोटम टाउजर डिजाइन बना रहे हैं, तो इसके लिए हमने कुछ मटिरल लिया है, हमने दो किसम की लेस ली है, एक बड़े पटे वाली हमने ली है, और हमने एक जीरो साइज वाली य हमें ये बोबिन वाला लास्टिक चाहिए, और इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू है, तो हमारे चैनल को लाइक, शेर, कमेट और सब्सक्राब कीजिएगा, आईए स्टाट करते हैं, हम सबसे पहले फिरल बनाएंगे, हमने दो इच वेज में कपड़ा लिया है, और लेंट में हमने ज्यादा लिया है, अब इस तरह से दोनों साइड से आप पिको भी करवा सकती हैं, लेकिन हम इसके कौनर पे शिलाई करेंगे, हमने इस तरह से दोनों साइड से लाई कर दी है, अब हम लास्टिक लगाएंगे, हम सबसे पहले लास्टिक वोबिन के अंदर इस तरह से लगाएंगे, अब हम सलाई करेंगे सेंटर में, मशीन की जो टापे वो हम फुल रखेंगे इस तरह से, हमारी फिरल इस तरह से त्यार हो गई है, हमने ये लास्टिक नीचे लगाएंगे इस तरह से, अब हम टाउदर पे लगाएंगे, हम अब फिरल लगाएंगे तो हम फाइव इंच पे निशान लगाएंगे इस तरह से, अब हम फिरल लगाएंगे, फिरल को इस तरह दे खीचेंगे नहीं, आइस्ता आइस्ता करके सिलाई करते जाएंगे, कि कि प difे trabajar लगाएंगे, इस तरह से, पाएंगे, कि तरह से, आईस्ता करते लगाएंगे, हमने फिरल इस तरह से अटेज कर दी है अब हम इसके ऊपर सेंटर में ही इस तरह से ये वोंटा लेस लगाएंगे हमने फिरल के ऊपर इस तरह से लेस अटेज कर दी है अब हम एक इच के फासले पर इस तरह से लेस अटेज करेंगे हमने इस तरह से दोनों तरफ से गोटा लेस लगा दी है अब हम बाहर की साइड जो हमारी बेल बोटम की फिटिंग की सुलाई है वो हम करेंगे इस तरह से हमने यह फिटिंग की फ्रेंट साइड है और यह हमारी बेक साइड है अब हम जो बडे वाली हमारे पास लेचती हम यह लगाएंगे इस तरह से हमने दो इंच के फासले पे निशान लगाएंगे इस तरह से टाउजर की सीधी साइड और लेस की हमारी उल्टी साइड है इस तरह से रखके यह जो एक्स्ट्रा कपड़ा हमने फोल्ड के लिए रखा था बसको इस तरह से रखके इसलाई करेंगे हमने एक सिलाई कर दी है अब हमें हमारी टाउजर की सीधी साइड और हमारी लेस की सीधी साइड दोनों सेम हो जाएंगे हम इस तरह से इसको टन करके इधर से सिलाई करेंगे अब हम फिटिंग की सिलाई करेंगे हमने पिटिंग की सिलाई कर दी है यह हमारी फाइनल लुक है इस तरह से नदर आएगी आई होप आपको आज की वीडियो हमारी पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो लाइक शेर कमेट और सब्सक्राइब करें खुदा आफिस